Hello guys, I am Sandeep from Creative Networks आज की वीडियो के अंदर माप को बताऊंगा कि आप 2021 के अंदर Windows 10 को Microsoft की official website से कैसे download कर सकते हैं वो भी simple way में So let's begin तो दोस्तो Windows 10 को download करने के लिए आपको जो official website है वहाँ से ही download करनी है लेकिन वहाँ पे कोई भी direct link का आपको नहीं मिलेगा download करने का तो आपने सबसे पहले करना क्या है आपने Chrome browser open करना है और यहाँ पे आपने सर्च करना है download window 10 अगर आप किसी और website से download करेंगे तो उसके अंदर आपको virus मिल सकता है तो आपने official website से ही download करनी है तो आपको जो पहली website दीखेगी तो microsoft.com की है तो इसके उपर click कर देना है और यहाँ पे आपको कोई भी direct link नहीं मिलेगा window को download करने का तो इसके लिए आपने करना क्या है आपने यह right click करना है और यहाँ पे inspect का जो option दिखाई देगा उसको open करना है आप इसको open करने के लिए shortcut वे भी use कर सकते हैं control shift I तो आप shortcut 3K से भी इसको open कर सकते हैं या पिर यहाँ पे click करके भी open कर सकते हैं और जब आप inspect पे click कर देंगे तो आपकी जो इस side पे coding open हो जाएगी इस page की तो आपने यहाँ पे 3 dot दिखाई देंगे इसके उपर click करना है और यहाँ पे आपको more tool का option दिखाई देगा इसके उपर hover करना है तो side में एक और आपका option दिखाई देंगे तो यहाँ पे आपने choose करना है network condition इसके उपर click करना है तो यहाँ पे आपको network condition open हो जाएगी तो आपने यहाँ से जो आपका select automatic है इसको untick करना है और यहाँ पे आपने choose करना है अगर आपका कोई और option choose हुआ तो आपने करना है chrome os तो otherwise यह trick काम नहीं करेगी तो इसको choose कर लेना है और तो इस page को आपने reload करना है reload करने के लिए आपने इसको close नहीं करना reload करने के लिए या तो आप यहां से कर सकते हैं या फिर F5 का use कर सकते हैं तो इसको reload कर देना है reload करने के बाद आपको यहां पे addition का option दिखाई देगा कि आपने कौन सी window download करने हैं तो आप click करोगे तो आपको यहां पे window 10 का option दिखाई देगा इसके उपर क्लिक करना है और confirm पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको आपकी language चूज करने है कि कौन सी language में आप window डानलोड करना चाहते हैं तो हम English चूज कर लेते हैं और यहाँ पे confirm पे क्लिक कर देते हैं तो यहां पे आप window 64 bit download करना चाहते हैं या फिर 32 bit download करना चाहते हैं आप कोई भी चूज कर सकते हैं अपने according तो मैं window 64 bit download करना चाहता हूं तो इसके उपर क्लिक कर देता हूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरी विंडो है वो इंस्टॉल होनी डाउनलोड होनी स्टार्ट हो चुकी है तो आप इस तरीके से विंडो टैन को डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपके लिए ट्रिक काम की होगी अगर आपको फिर भी कोई प्रोल्म आ रहे है तो प्लीज कमेंट सेक्श में कमेंट करके जरूर बताएं थैंक्यू गाइस बाई हेलो गाइस आज की वीडियो के अंदर में आपको बताऊंगा कि आप विंडो टैन को ओ मैकरोसोफट